महाराश्ट्र के पुड़े शहर का फर्गियुसन कॉलेज अपनी पढ़ाई के लिए देश्क विदेश में मशूर है। एक बार फिर ये कॉलेज खबरों में हैं लेकिन जरा अलग वजह से दरसल कॉलेज में नए साल के जश्रन के दौरान तीन छात्र साड़ी पहन कर पहुँचे। अब उनकी फोटो सोशल मेडिया पर वारल हो रही है। साड़ी के साथ उन्होंने मैचिंग ज्वैलरी और लिपस्टिक भी लगाई थी। आकाश पवार, सुमित हुनवारकर और रोशकेश सनप नाम के इंस्टोडेंट्स ने ऐसा लैंगिक समानता का संदेश देने के लिए किया। गुरुवार को कॉलेज में योईयर पर एक कारेक्रम हुआ। इसमें तीनों शामिल हुए। उनकी सोच की कॉलेज के शिक्षकों से लेकर छात्रों ने सरहाना की और उनके साथ सेलफी और फोटोज खिचवाई। आकाश, सुमित और रोशकेशी की साल के हैं। आकाश ने कहा एसा कही नहीं लिखा है कि लड़कों को लड़कों वाली कपड़े ही पहनने चाहिए। और लड़कियों को साडी, सलवार कमीज और सकठ्च। इसलिए ट्रे किया कि हम पाटी में साडी पहन कर जाएंगे। जश्न के बाद तीनों लड़िकों ने कहा कि उन्हें ये इहसास हुआ कि इस परिधान को पहिमने और संभालने में कितनी मेनत करनी पड़ती है। तीनों लड़िकों के इस साहसिक कदम की ना सिर्फ कॉलेज के दूसरे छात्रों ने बलकि प्रुफे सडस ने भी सराहना की।